हाँ भाई, सभी लोगों को नमस्कार और एक बार फिर से स्वागत आप सभी लोगों का। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे कोई भी एग्जाम देने जाना, वनडे कंपटीशन एग्जाम में खासकर कि करंट अफेयर्स और स्टैटिक के अंदर ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि हाल ही में चर्चित महिलाएं कौन-कौन थी, और खासकर कि हाल ही में चर्चा में आई भारतीय महिलाओं से संबंधित बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो ऐसे ही सवालों को आपको करवाने के लिए लेकर आया हूं डेली, ये इसी समय आएगा ये शो। डेली 10 मिनट में हम ऐसे ही कुछ टॉपिक करा करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपकी परीक्षाओं में इनसे तमाम सवाल पूछे जाते हैं, चाहे कोई भी एग्जाम दीजिएगा, चाहे एसएससी का दीजिएगा, चाहे स्टेट का एग्जाम दीजिएगा। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है प्रसिद्ध चर्चित महिलाएं। भारत, सबसे पहले हम बात करते हैं भारत की जो चर्चित महिलाएं रही इस साल, भारत की जो महिलाएं चर्चा में रही अन्य बहुत सारे कारणों की वजह से, किसी ने कोई खेल कूद जीता, किसी ने किसी पर्वत पर पत-, फतेह कर ली, या कोई भैया किसी संस्थान की मुखिया बन जाती हैं। तो ऐसी तमाम चीजों को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अपन एक छोटा सा मैं आपको उदाहरण देना चाहूंगा, जैसे कि शीतल देवी। शीतल देवी चर्चा, चर्चा में आती हैं। पिल्सन चेक गणराज्य में विश्व पैरा तीरंदाजी खेली जा रही थी। इस विश्व पैरा तीरंदाजी में फाइनल में पहुंचने वाली दुनिया की पहली बिना हाथों की महिला तीरंदाज है शीतल देवी। इस तरह की न्यूज आई थी। अब अगर एग्जाम आता है तो एग्जाम में इससे सीधा सवाल पूछ लिया जाएगा, तो याद रखिएगा शीतल देवी का संबंध किससे है? तीरंदाजी से है, और दुनिया की पहली बिना हाथों की महिला तीरंदाज है जो फाइनल में पहुंची है पैरा ओलंपिक्स, पैरा तीरंदा, तीरंदाजी खेलों में। ये पहली खिलाड़ी हैं ऐसी जिनका नाम है शीतल देवी। अब इससे क्वेश्चन कैसे आते हैं, जल्दी जल्दी जवाब देने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन है कि विश्व पैरा तीरंदाजी चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली दुनिया की पहली आर्मलेस महिला पैरा तीरंदाज शीतल देवी बनी है, इनका संबंध किस राज्य से है? अब आपने तो रटा था कि शीतल देवी पहली, दुनिया की पहली आर्मलेस महिला पैरा तीरंदाज है, आपने तो रट लिया ये था, लेकिन पूछ लिया किस राज्य से संबंध रखती हैं। Option A Kerala, Telangana, Tamil Nadu and Jammu Kashmir. जल्दी से जवाब दीजिएगा मेरे प्यारे साथियों। याद रखना शीतल देवी का संबंध है जम्मू एंड कश्मीर से। इनका संबंध कहां से है? जम्मू एंड कश्मीर से है। डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब ऐसा ही एक और सवाल देखते हैं। उमा छेत्री भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली किस राज्य की पहली महिला खिलाड़ी बनी है?
हाँ जी, किस राज्य की पहली महिला खिलाड़ी हैं उमा छेत्री, जो भारतीय महिला टीम में इन्होंने जगह बना ली है। आपने देखा होगा करंट अफेयर्स में उमा छेत्री का नाम बहुत सारा, बहुत बार आया था। ऑप्शन ए ये केरला से बिलोंग करती हैं, ऑप्शन बी गुजरात से बिलोंग करती हैं, ऑप्शन सी त्रिपुरा से बिलोंग करती हैं बच्चों, ऑप्शन डी आसाम से बिलोंग करती है। ऐसे ही सवाल आपके एग्जाम में पूछता है और ऐसे ही सवालों में आप एक एक क्वेश्चन पीछे हो जाते हो इस कंपटीशन की दुनिया से। तो भैया वीडियो को ढंग से देखो और जो भी मैं इस शो में करवाने आऊं उन चीजों को नोट करते चलना, चाहे आप इनको लिख लेना चाहे स्क्रीनशॉट ले लेना। तो उमा छेत्री की अगर मैं बात करूं तो ये चर्चा में रही और ये पहली इस राज्य से आने वाली खिलाड़ी हैं और ये राज्य है असम दोस्तों, ये असम से आने वाली खिलाड़ी है। असम राज्य के बारे में भी कभी अपन राज्य दर्शन पर चलेंगे तब असम राज्य के बारे में मैं आपको बताऊंगा। यहां पर सात राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें से सबसे नया देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान है, उसके बारे में भी बाद में पढ़ेंगे। तो डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। अगला सवाल देखते हैं, रियान बर्नावी, रियाना बर्नावी किस देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के एक मिशन में शामिल है? रियान, ये रियाना बर्नावी किस देश से संबंध रखती हैं? इसके बारे में हिंट दिया कि ये इस देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के एक मिशन पर गई हैं। Option A UAE, option B Bahrain, option C Singapore, option D Saudi Arabia. जल्दी से जवाब दीजिएगा, क्या लगता है आपको कहां से है रियाना? रियाना कहां से? बहुत चर्चा में रही थी। ये है मेरे प्यारे साथियों, आपको देखने को मिलती है सऊदी अरेबिया से, और ये सऊदी अरेबिया से अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला यात्री हैं दोस्तों, याद रखिएगा, इनका नाम है रियाना बर्नावी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो हमारा डी बिल्कुल सही जवाब हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देश की पहली महिला फाइटर पायलट का नाम बताइए जिन्हें विदेश में युद्धाभ्यास के लिए चुना गया। देश की पहली महिला फाइल, फाइटर, महिला फाइटर पायलट, इनका नाम है। Option A Shivangi Singh, option B Avani Chaturvedi, option C Zoya Agarwal, option D Ayesha Aziz. जल्दी से बताइएगा, ये तो आपने बहुत बार सुना होगा। देश की पहली महिला फाइटर पायलट दोस्तों जिन्हें विदेश में युद्धाभ्यास के लिए चुना गया, इनकी फोटो आपके सामने लगा रखी है। ये मेरे प्यारे साथियों वनस्थली विद्यापीठ करके यूनिवर्सिटी है, महिलाओं के लिए जानी जाती है, वहां की एलुमनाई है और ये इनका नाम है अवनी चतुर्वेदी दोस्तों। क्या नाम है? अवनी चतुर्वेदी। बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चले चलते हैं अगले सवाल पर। दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है?
दुनिया का सबसे ऊंचा क्षेत्र है सर युद्ध क्षेत्र सियाचिन। सियाचिन में जवानों के हड्डियां पिघल जाती हैं, इतनी कड़ाके की ठंड होती है, और वहां पूर्ण रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? Option A Surekha Yadav, option B Shailaja Dhami, option C Geeta Rana, option D Shiva Chauhan. Shiv, Shiva Chauhan दोस्तों जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा कि दुनिया के सबसे उच्च युद्ध क्षेत्र सियाचिन में पूर्ण रूप से महिला अधिकारी के रूप में नियुक्त होने वाली दोस्तों इनका नाम है शिवा चौहान। दोस्तों डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चले चलते हैं अगले सवाल की तरफ। भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन है? Indian, basically Indian women officer to command a fighter unit in Indian Air Force. Indian Air Force में भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन है? शिवा चौहान, सुरभि जाकमोला, जाकमोला, अभिलाषा बराक और शैलजा धामी। दोस्तों जल्दी से बताइएगा मेरे प्यारे साथियों क्या आंसर होगा, क्या लगता है आपको आंसर? आंसर मेरे प्यारे साथियों शैलजा धामी है। डी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। ये भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी हैं दोस्तों, जिनका नाम है शैलजा धामी। तो इस तरह के सवाल पूछते हैं। जाने से पहले दो चार चीजें और मैं आपको करवाना चाहूंगा। डी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। दो चार पॉइंट, दो चार महिलाएं जो बहुत चर्चा में रही, एक नाम है मोक्ष रॉय। दोस्तों मोक्ष रॉय की अगर मैं बात करूं तो भारतीय मूल की सात वर्षीय बच्ची है। जैसे ग्रेटा थनबर्ग के बारे में आपने सुना होगा, पर्यावरण के संरक्षण के लिए जानी जाती है ग्रेटा थनबर्ग। तेरह वर्ष की आयु में उनका नाम हुआ, ये सात वर्षीय हैं। इन्होंने पर्यावरण को बचाने की मुहिम तीन साल की थी तब चालू कर दी थी। हम इस बात पे मुझे कभी कभी सोचना होता है कि तीन साल के हमें तो शायद कुछ आइडिया ही नहीं था, लेकिन देखो भैया लोग इंटेलिजेंट है। मोक्ष रॉय भारतीय मूल की सात वर्षीय बच्ची मोक्ष रॉय को पर्यावरण की मदद करने के उत्कृष्ट प्रयासों के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार दिया गया। किसको? मोक्षा रॉय जी को। मोक्षा रॉय कहां से हैं? भारतीय मूल की हैं। सात वर्ष की ये पर्यावरण से संबंधित एक आ, मैं कहूंगा पर्यावरण संरक्षण की मुहिम चलाने वाली एक बच्ची है, जिन्हें ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा पॉइंट जिन्हें ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार से नवाजा गया। दूसरी महिला जो सोमा मंडल जो चर्चा में रही, ये सेल की महिला अध्यक्ष है। ऐसे सुचित्रा एला दोस्तों, इन्हें भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड की सह संस्थापक और प्रबंधक निदेशक सुचित्रा एला को भारतीय उद्योग परिसंघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था दोस्तों दो हज़ार बाईस में।
ऐसे ही एक और नाम आ जाता है माधबीपुरी बूच। दोस्तों माधबीपुरी बूच की अगर मैं बात करूं तो माधबीपुरी बूच सेबी की पहली महिला अध्यक्ष हैं। इसके अलावा सेबी की पहली प्रशासनिक अधिकारी अध्यक्ष भी हैं माधबीपुरी बूच। दोस्तों सेबी की, सेबी को बोलते हैं security exchange board of India. अब आपको दे रहा हूं मैं एक कमेंट सेक्शन में जवाब देने के लिए, सेबी का हेडक्वार्टर कहां पर है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर लिखकर बताइएगा। और अगला टॉपिक क्या होना चाहिए ये भी लिखकर बताइएगा, और आपको सेशन कैसा लगा ये भी जरूर लिखिएगा। आपके रिप्लाई का मुझे इंतजार रहेगा। मिलता हूं मैं आपको अगले सेशन में, तब तक के लिए ख्याल रखें, ध्यान रखें और अगले टॉपिक के बारे में बताइएगा और सेबी का मुख्यालय कहां है ये जरूर लिखिएगा। Thank you so much, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। बस याद रखिएगा, हमेशा छोटों को प्यार दीजिएगा, बड़ों को आदर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।